हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो अभी तक हमने जैसे देखा कि हमारा पॉइंट वन जो है वो कंप्लीट हो चुका था। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, जो है हमारा आर्किटेक्चर एंड topology. ठीक है, आर्किटेक्चर एंड topology में हम पढ़ेंगे पाँच पॉइंट छः पॉइंट बेसिकली यहाँ पे two tier architecture, three tier architecture, spine leaf, WAN technology, WAN topology. इसके अलावा हमारा आएगा small offices and home offices, then आएगा हमारा on premises and cloud based architecture. ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो है हमारा वो टू टीयर आर्किटेक्चर क्या होते हैं। बेसिकली फर्स्ट हम topology समझते हैं। ठीक है, topology समझने के बाद हम चलेंगे टू टीयर आर्किटेक्चर बेसिकली होता क्या है। तो टू टीयर आर्किटेक्चर topology क्या होता है? कनेक्टिविटी ऑफ डिवाइस। मान लो ये स्विच है, ये LAN यूजर्स कनेक्टेड है, ठीक है, इसके अलावा एक ये राउटर है, ये अपना एक इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है, इसके अलावा एक और इंटरनेट है, ये हो गया एयरटेल, ये हो गया बीएसएनएल। ठीक है, तो इस टाइप के अलग अलग क्लाउड प्रोवाइडर है। ये हो गया गूगल का डीसी, यहीं पे आपका फेसबुक का भी ले लो, ठीक है, और यहीं पे आप मल्टीपल ले लो याहू। ठीक है, तो इस टाइप के जो चीज़ें जो कनेक्टिविटीज़ होती है ना, इसको बोलते हैं topology. बेसिकली ये एक topology है, कनेक्टिविटी ऑफ डिवाइस कैसे कनेक्टेड है। जैसे यूज़र्स जो है डायरेक्टली कनेक्टेड है स्विच से, स्विच कनेक्टेड है राउटर से, राउटर कनेक्टेड है आपके डायरेक्टली इंटरनेट से, एक इंटरनेट से एक सर्विस प्रोवाइडर के बीच में एक मल्टीपल सर्विस प्रोवाइडर है। ये पूरा पब्लिक आपका कहलाता है पब्लिक, पब्लिक जिसको हम बोलते हैं वैन, वाइड एरिया network. ठीक है, वैन भी बोलते हैं। ये पब्लिक हो गया, यहाँ पे और भी बहुत सारे ब्रांच होंगे, जैसे आप normal normal local service providers हैं वो। इसके अलावा ये सारे कहीं ना कहीं कनेक्टेड होंगे सेम सिमिलर वे में। अगर आपका यहाँ पे एक सर्वर जोन है जो डिमिलिटराइज जोन है, डीएमजी, यहाँ पे सर्वर्स है, तो सिमिलरली इसी वे में इधर भी ऐसे ही कनेक्टेड होगा। तो जो हम पार्ट पढ़ने वाले हैं जो है अभी फ़िलहाल ये सेपरेशन करते हैं इसको हम टू पार्ट में, एक पब्लिक और एक प्राइवेट। तो फ़िलहाल हम चलेंगे जो ये पार्ट है हमारा, इस इसको इसके बेस पे हम देखेंगे कि इसमें क्या होता है। इस वाली topology को हम देखेंगे किस किस टाइप की topology है। तो इसमें हम चलते हैं, फर्स्ट जो है हमारा है टू टीयर आर्किटेक्चर। ठीक है, ठीक है। टू टीयर आर्किटेक्चर किस टाइप के आर्किटेक्चर होते हैं जनरली? आप देखोगे कि जब भी हमारे network devices में network के अंदर कुछ इस टाइप की topology होगी, जो होगा जिस जहाँ पे हमने अभी तक हमने देखा था नॉर्मल, ठीक है। अब देखते हैं हम जो जिस पे हम काम करने जा रहे हैं। एक होगा हमारा कोर स्विच, जो कोर स्विच होगा या तो फायरवॉल से और राउटर से कनेक्टेड होगा और वो कनेक्टेड होगा इंटरनेट से, और कोर स्विच के नीचे जो होगा वो हमारे पास होंगे कौन से, एक्सेस या फिर डिस्ट्रीब्यूशन स्विचेस, ठीक है। तो फिलहाल वाले जो पार्ट है जो जो अभी हम कर रहे हैं उसमें हम क्या करते हैं, इसको दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। ये फर्स्ट वाला जो है ये है कोर और ये है एक्सेस, ये है कोर लेयर और ये है एक्सेस लेयर, ठीक है। कोर लेयर में दो लेयर आपस में कंबाइंड होंगे, इसमें होगा ए कोर जो आपका कोर स्विच है, और सिमिलरली इसमें डिस्ट्रीब्यूशन भी हो सकता है, ठीक है। टोटल थ्री लेयर्स हैं, कोर, डिस्ट्रीब्यूशन और एक्सेस। तो ये कॉम्बिनेशन ऑफ कोर और सिमिलरली आप कह सकते हो डिस्ट्रीब्यूशन का जो है कॉम्बिनेशन हमारा क्या कहलाता है, कोर लेयर कहलाता है, और जिसको बोलते हैं एग्रीगेशन लेयर भी, कई बार आप इसको एज अ एग्रीगेशन लेयर भी कहते हैं, ठीक है। और नीचे वाला जो है एक्सेस लेयर, एक्सेस लेयर से हमारे डायरेक्टली जो है वो पीसी कनेक्टेड होंगे, ठीक है। पीसी है, एंड यूज़र है, प्रिंटर है, बायोमेट्रिक्स है, मल्टीपल जो devices हैं जो एंड यूज़र से कनेक्टेड होते हैं वो यहाँ पे आपको इजीली कनेक्ट हो मिलेंगे, ठीक है। इसके इसमें जनरली होता क्या है कि ये अगर इन केस हमारा आ, अभी इस topology को और थोड़ा सा मैं और इलेबोरेट करता हूँ सो that कि हमें समझ में आए, ठीक है। एक राउटर लेते हैं, राउटर कनेक्टेड है पब्लिक इंटरनेट से, और एक राउटर जो है वो कुछ इस तरीके से दो स्विच से C1 मतलब core one, C2 in the sense core two, एक होगा एक्टिव और एक होगा स्टैंड बाय और पैसिव। ये आपस में कनेक्टेड है, एच ए कॉन्फ़िगर्ड है, ठीक है। और हमारे पास दो ही चार एक्सेस स्विच ले लेते हैं, ठीक है, चार एक्सेस स्विच हैं, तो वो कुछ इस तरीके से कनेक्टेड होंगे। ओ शिट, ठीक है, एक दो तीन, ठीक है, चार, तो ये आपस में कनेक्टेड होंगे। In case of failure of active device, अगर मान लो एक्टिव device पर हमारे पास ज़्यादा ट्रैफिक हो गया किसी कारण से, ये लिंक हमारा डाउन हो जाता है, तो ट्रैफिक हमारा कैसे फॉरवर्ड होगा इसको पता चलेगा। फिर ट्रैफिक हमारा जो है वो ट्रैफिक हमारा, अगर सपोज करो ये वाला यहाँ पे एक यूज़र है, ठीक है, हर जगह एक यूज़र्स हैं, ठीक है, ये इस यूज़र को जाना है तो वो ऐसे करके ट्रैफिक भेज देगा, ठीक है, या तो ऐसे भेज देगा या फिर ऐसे भेज देगा। तो अब यहाँ पे जब बात आती है हमारे मल्टीपल links की बात आती है कि links के बेस पे हमारा काम होगा कि links कैसे होंगे। तो सपोज करो यहाँ पे चार लिंक, पाँच लिंक कनेक्टेड है, तीन चार पाँच और एक छः लिंक कनेक्टेड है। छः में से अगर एच ए लिंक तो चलो ठीक है, आपका कभी ब्रेक होगा नहीं, वैसे मोस्टली होता नहीं है क्योंकि ये फाइबर पे या फिर हम वर्चुअली कॉन्फ़िगर करते हैं तो इसलिए ब्रेक नहीं होगा। तो चलो हम अभी पाँच लिंक को लेते हैं नॉर्मली, जो हमारा ये अपलिंक है और इसके अलावा ये स्विचेस के ऊपर अपलिंक है। इन केस ऑफ फेलियर अगर ये लिंक हमारा डाउन हो जाता है, ठीक है, क्योंकि ये दो, दो लिंकों से कनेक्टेड है, एक इस स्विच से कनेक्टेड है, एक जो है हमारा यहाँ कनेक्टेड है और एक यहाँ कनेक्टेड है, ठीक है। तो अब क्या होगा, इन केस अगर मान लो कि ये वाला लिंक अपना ब्रेक हो जाता है तो फिर ट्रैफिक ऐसे करके ऐसे फॉरवर्ड हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा ट्रैफिक क्या होगा, ऐसे यहाँ से निकला और यहाँ पे फॉरवर्ड हो गया। ये क्या हो गया, कुछ कुछ गड़बड़ है, दया। सिमिलरली तो इस केस में हमारा क्या होगा कि हमारा जो कोर लेयर है और डिस्ट्रीब्यूशन लेयर है, सॉरी एक्सेस लेयर है, ये आपस में एक्सेस जो यूज़र्स हैं उनको कभी पता नहीं चलेगा और हमारा नेटवर्क जो है वो स्मूथली काम करता रहेगा, विदाउट किसी इंटरप्शन के चलता रहेगा, ठीक है। ये फ्यूचर में हमारा इजीली काम अपना होता रहेगा, ठीक है। तो ये है हमारा टू टीयर आर्किटेक्चर। इसमें हमारे पास जैसे राउटर्स हैं और कोर स्विच होती हैं, ये मल्टी लेयर्स जो स्विचेस होती हैं जहाँ पे हम VLAN और VLAN configuration कर सकते हैं, मल्टी VLAN L2 पे भी कर सकते हो, जैसे VLAN है, राउटिंग प्रोटोकॉल यूज़ कर सकते हैं, इस टाइप की और पॉलिसीज़ है, क्वालिटी ऑफ सर्विसेज लगाना, ये सारी चीज़ें वहाँ पे हम L2 के ऊपर कर सकते हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट है हमारा लेयर थ्री आर्किटेक्चर, ठीक है। लेयर थ्री आर्किटेक्चर क्या होता है, यहाँ पे अब आते हैं ना तो तीन लेयर्स आती हैं। थ्री लेयर्स कैसे कैसे होते हैं, एक हमारा जैसे कि हमने फर्स्ट देखा था कोर लेयर, फर्स्ट लेयर होगा, सेकंड लेयर होगा डिस्ट्रीब्यूशन, और थर्ड है कोर डिस्ट्रीब्यूशन एक्सेस लेयर, ठीक है, कोर डिस्ट्रीब्यूशन एंड एक्सेस। तो कोर लेयर जो है हमारा सेम चीज़ है, जहाँ पे मल्टी लेयर स्विचेस होंगे, ठीक है, राउटर्स होंगे, फायरवॉल्स होंगे, ठीक है, इस टाइप की जो devices हैं वो हमारे कोर लेयर में आएंगे। डिस्ट्रीब्यूशन में वो devices होंगे जो आपको इनकी सर्विसेज को डिस्ट्रीब्यूट करेगा, जैसे यहाँ पे हाई एंड स्विच भी हो सकती है और मल्टी लेयर स्विच भी हो सकती है, ठीक है।
और एक्सेस लेयर वो होगा जहाँ पे यूज़र एक्सेस करेगा, जहाँ पे कि L two switch, L three switch, combination of L two L three switches, आपके विंडोज़ पीसी हो गए, लिनक्स पीसीज हो गए, ठीक है, मोबाइल फ़ोन, ये सारे जो लेयर्स में आते हैं वो होते हैं हमारे पास एक्सेस लेयर, ठीक है। इस टाइप के जो आर्किटेक्चर मिलने वाला है हमें वो होगा हमारा कोर डिस्ट्रीब्यूशन। तो इस टाइप के जो आर्किटेक्चर है वो हमारे कहलाते हैं एल थ्री, लेयर थ्री। तो मैं आपको एक सिंपली एक एग्जांपल दिखाता हूँ कि लेयर टू आर्किटेक्चर कैसा होता है, ठीक है। ये जो है आर्किटेक्चर आपको दिख रहा है, ये है हमारा लेयर टू आर्किटेक्चर, ठीक है, सॉरी टायर टू आर्किटेक्चर। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा एक तो हमारा नॉर्मल है जो डिस्ट्रीब्यूशन लेयर है, एक लेयर ये है और दूसरा लेयर ये है एक्सेस लेयर, जिसको हम डिस्ट्रीब्यूशन या फिर कोर लेयर भी बोल सकते हो क्योंकि यहाँ पे मल्टी लेयर स्विचेज हैं, राउटर्स के हैं। अब ये ट्रैफिक यहाँ से मूव होगा तो इन दोनों लिंक पे इजीली चला जाएगा, ठीक है, तो ये ऐसे चलेगा। दूसरा सपोज करो कि ये देख रहे हो आप ग्रीन links अप हैं, ठीक है, ये एच ए कॉन्फ़िगर्ड है, तो आपस इजीली कनेक्ट हो इजीली कनेक्ट हो जाएंगी पब्लिक इंटरनेट से, तो इनको पता नहीं चलेगा। इनकेस अब सपोज करो कि ये डिवाइस ही पूरा डाउन हो गया ना, तो ट्रैफिक को कोई दिक्कत नहीं, यहाँ से ऐसे मूव करके चला जाएगा। इनकेस ये डिवाइस डाउन और ये अप है तो फिर कोई दिक्कत नहीं, यहाँ से चला जाएगा, ये ऐसे निकलेगा, ऐसे चला जाएगा, ये ऐसे आएगा, ऐसे चला जाएगा। तो ये आपस में सिंक्रोनाइज करते रहेंगे, हेलो पैकेट्स भेजते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं बैकएंड में, वो अपना काम इजीली करता रहेगा और वो चीज़ें चलती रहेंगी, ठीक है। सिमिलरली वे में चलते हैं अगर हम, तो एक और मैं आपको दिखाता हूँ टीयर थ्री आर्किटेक्चर होते कैसे हैं। ये है हमारा टीयर थ्री आर्किटेक्चर। यहाँ पे आपको कोर लेयर अलग मिलेगा, डिस्ट्रीब्यूशन अलग मिलेगा और एक्सेस लेयर अलग मिलेंगे। मल्टी लेयर स्विचेस दोनों जगह हैं, ठीक है। मल्टी लेयर स्विचेस डिस्ट्रीब्यूशन में भी, क्योंकि हाई ट्रैफिक हैंडलिंग ये भी करेगा, हाई ट्रैफिक हैंडलिंग ये भी करेगा, बट जो डिस्ट्रीब्यूशन एक्सेस स्विचेस हैं वो थोड़े कम कॉन्फ़िगरेशन होंगे, थोड़े लो लो कॉन्फ़िगरेशंस के होंगे, सो that कि जस्ट आपका जो है एंड यूजर्स जो कनेक्टेड है, लाइक सर्वर्स हो गया, प्रिंटर्स हो गए, यूज़र्स हो गए, वो इजीली इससे कनेक्टेड रहेंगे और अपना ट्रैफिक इजीली स्मूथली भेजते रहेंगे, एज जैसे एज कंपेयर जैसे हमने कंपेयर किया था लेयर टीयर टू के अंदर, सिमिलर वे में टीयर थ्री के ऊपर भी ये अपना इजीली ट्रैफिक को फॉरवर्ड करता रहेगा, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। नेक्स्ट है हमारा स्पाइन लीफ टेक्नोलॉजी, ठीक है, spine leaf architecture. Spine leaf architecture क्या होता है, जैसे कि हमने नॉर्मली ह्यूमन बॉडी में भी देखते हैं, स्पाइन बोलते हैं, ठीक है। Spine in the sense रीढ़, ठीक है, जहाँ से डायरेक्टली सारी चीज़ें कनेक्टेड होंगी। हमारी रीढ़ की हड्डियों से सारी हड्डियाँ कनेक्टेड है, इसलिए इसको स्पाइन की तरीके से बोल देते कई बार, ठीक है। तो ये स्पाइन है। लीफ क्या होते हैं, जो उससे कनेक्टेड छोटे छोटे devices हैं या एक्सेस devices हैं, वो सारे लीव्स कहलाते हैं, ठीक है। लीफ यानी पत्ते। तो एक तरीके से समझ लो कि एक ट्री topology है, जो उसका ट्री है, ट्री स्पाइन हो गया, और इसमें ये मल्टीपल जो है आपके पत्ते हैं, ठीक है, या शाखाएँ हैं, डालियाँ हैं, ठीक है। तो ये हो गए स्पाइन, इसके छोटे छोटे स्पाइन हो गए, इससे फिर एक पत्ते कनेक्टेड है, फिर उसकी छोटी छोटी डालियाँ हैं, बहुत सारी डालियाँ हैं, ठीक है। तो एक तरीके का स्पाइन का काम करेगा। तो ये अपना एक बेसिकली लीफ एंड स्पाइन कहलाता है। इसमें भी हमारे पास इसको बनाया क्यों गया, ये क्या होता है कि एक हाई हाई स्केलेबल devices को यूज़ करके हम बनाते हैं, जिससे कि हमारा डेटा सेंटर की जो परफॉर्मेंस है ना, वो हमेशा ही इन्हेंस्ड रहे। ऐसा ना हो कि आज हमने कुछ डाउन किया तो फिर कल कल डाउन मिलता है, या फिर हमारे जो devices है उसकी परफॉर्मेंस डाउन हो जाती है या network परफॉर्मेंस डाउन हो जाती है। उसको स्केलेबल स्केल करने के लिए हम spine and leaf spine leaf technology का भी यूज़ करते हैं। मोस्टली हम लोग ये डेटा सेंटर में यूज़ करते हैं बिकॉज ऑफ हाई परफॉर्मेंस, ठीक है। स्पाइन के अंदर वो devices आते हैं जो कि आपकी कोर devices होती हैं, जैसे कि हमने देखा था अभी मल्टी लेयर स्विचेस हैं, राउटर्स हैं, फायरवॉल है, जिनकी थ्रूपुट हाई होंगी। Throughput in the sense ten G B, sixteen G B, twenty G B P S के links होंगे, वो हमारे बेसिकली लीफ लीफ और स्पाइन के अंदर आती हैं। और लीव्स के अंदर वो devices आती हैं जिनकी कॉन्फ़िगरेशन हो सकती है सिमिलर हो, हो सकता है लेस भी हो, लेकिन वो devices होंगी जैसे कि हमने एक्सेस लेयर और डिस्ट्रीब्यूशन लेयर के स्विचेस और devices की बात की है, लाइक सर्वर्स हो गए, लेयर टू स्विचेस हो गए, लेयर थ्री स्विचेस हो गए, और एंड यूज़र्स हो गए, प्रिंटर्स हो गए। तो ये एक तरीके की टेक्नोलॉजी जो topology जो होगी वो हमारी होगी लीफ लीफ, ठीक है। ये लीफ एंड स्पाइन जो है ये आपको बहुत जगह मिल देखने को मिलेगा, और मोस्टली आप जब चेक करोगे तो आपको मिलेगा कि ये सारी मेस है, आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड है, ठीक है। ये तो फिलहाल मैंने ऐसे जैसे एग्जांपल दिया था, मान लो कि चार चार स्विचेज हैं, चार राउटर्स हैं, तो आपस में इस तरीके से कनेक्टेड होंगे कि आपस में किसी के एक के डाउन होने से हमारा network हैम्पर नहीं करेगा, ईजिली मूव हो जाएगा। सपोज करो इस यूज़र को, एक यूज़र यहाँ पे है, इसको यहाँ से कम्युनिकेट करना है, तो इसके पास तीन वे हैं, एक इधर से, इधर से और एक तीन वे कैसे है हमारे पास, वन टू थ्री, ठीक है। तो अगर सपोज करो ये ये डाउन होगा तभी कुछ होगा, अदरवाइज हमारे पास मल्टीपल ऑप्शंस हैं, ठीक है। और ये डिवाइस यहाँ पे कनेक्टेड है तो जाहिर सी बात है यहाँ से भी हमने कनेक्ट कर रखा होगा, तो ये आपस में बहुत अच्छे तरीके से कनेक्टेड होंगे। इसके कुछ बेनिफिट्स हैं, जैसे कि इसके बेनिफिट्स क्या क्या हैं आपको, ये स्केलेबल है, हाईली स्केलेबल है, बिकॉज क्योंकि ये क्या करता है ना, मो आ, बहुत ज़्यादा से ज़्यादा devices को आपस में कनेक्ट करके जो आपका डिस्ट्री जो network का डिस्ट्रीब्यूट network डिस्प्यूट जो होती है उसको ईजीली हैंडल कर लेता है, पता नहीं चलने देता है। दूसरी बात इसमें सबसे बड़ी बात है कि लो लेटेंसी है, low latency, low latency in the sense कि आपको क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी हाई बैंडविड्थ के जो हम इंटरफेसेस यूज़ करेंगे उस वजह से हमारे पास लेटेंसी भी कम होगी। सपोज करो टेन बिट टेन गीगाबिट का आ, हमारे पास लिंक है कोई, ठीक है, के टेन गीगाबिट का जो लिंक है उस पर अगर हमारे पास one G B, two G B, three G B तक की भी स्पीड आती है ना पी, तो भी हमें क्या होगा कि ये हाईली स्केलेबल होगा। पता हमारे पास रेस्ट भी अभी टेन माइनस जो भी जितनी भी जी बी आएंगे, सपोज करो eight nine nine G B तक की भी आ रही है, तो हमारे पास वन जी बी का रेस्ट रेशो पड़ा रहेगा। सो that कि इन केस अगर फ्यूचर में हमारा बैंडविड्थ बढ़ता है तो हमारा जो है network कंजम्पशन, network के अंदर कंजम्पशन ना हो, ठीक है। दूसरा है इसमें रिडंडेंसी और रिडंडेंसी। रिडंडेंसी का मतलब यही है कि आपको अगर ये network device down हो गया या फिर ये डिवाइस डाउन हो गया तो ऐसे करके भी ट्रैफिक फ्लो करेगा, उसमें भी आपको दिक्कत नहीं आएगी, ऐसे ट्रैफिक फ्लो कर गया ईजीली। तो यहाँ पे ऐसा ऐसा कुछ चलता है। और ये क्या है ना, सिंपली मैनेज्ड है क्योंकि इसके लिए आपको मल्टीपल टूल्स लगते हैं, टूल्स की भी ज़रूरत होती है, तो वहाँ से उसकी वजह से आपको ईजिली मैनेज हो जाता है। तो ये जो चीज़ थी ये है हमारी लीफ एंड स्पाइन। इस ये इसके बेनिफिट्स तो हमने देखे हैं, और ओवरऑल ये इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि ये क्या है ना, एक कॉम्प्लेक्स network को और, और उसको ले, आ, उसकी जो स्केलेबिलिटी है वो बढ़ा देता है, ठीक है। और हमारे network को ग्रो करने में हेल्प करता है, network के स्ट्रेंथ को, network की स्ट्रेंथ बढ़ा देता है, जिसमें बहुत सारी चीज़ें जैसे वर्चुअलाइजेशन चलती हैं, कुछ एप्लीकेशन डिमांड्स हैं, network की परफॉर्मेंस है, रिलायबिलिटीज़ हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं ना इसमें काम में आ जाता है। जैसे वर्चुअलाइजेशन, वर्चुअलाइजेशन हो गया, इसके अलावा आपका हो गया एप्लीकेशन, एप्लीकेशन परफॉर्मेंस, ठीक है, एप्लीकेशन परफॉर्मेंस हो गया। इसके अलावा आप चलते हो तो हाई अवेलेबिलिटी का भी ऑप्शन है, ठीक है। ये सारी चीज़ें मिलकर के हमारा काम लीफ और स्पाइन पे हो जाता है। तो अभी हमने तीन तीन टेक, टेक्नोलॉजी हमने पढ़ ली, जैसे कि हमारा लीफ। अब चलते हैं हम नेक्स्ट है टू टीयर पढ़ लिया, थ्री टीयर देख लिया क्या होता है, लीफ एंड स्पाइन देख लिया, स्पाइन एंड लीफ। और नेक्स्ट है हमारा WAN. तो WAN जो है, WAN क्या होती है, जिसको नॉर्मली आप देखोगे तो आपको बोला जाएगा कि वायर्ड एरिया network, ठीक है। वाइड एरिया network क्या होता है? बेसिकली जब भी आप इंटरनेट से कनेक्ट होते हो तो आप लोकल network से उठ करके आप चले जाते हो वायर्ड के अंदर, ठीक है, बाहर। <clears throat> जैसे WAN में क्या क्या आते हैं, जो पब्लिकली एक्सेसिबल होते हैं ना, वो सारी चीज़ें हैं WAN WAN to WAN topology basically, ठीक है। तो WAN topology में अब जैसे कि हमारा होता है कि आ, कुछ राउटिंग प्रोटोकॉल्स भी चलते हैं आ, और ये Point-to-Point भी हो सकते हैं, वीपीएन बेस्ड हो सकते हैं, हब एंड स्पोक है, Mesh Topology और पार्शियली मेश, रिंग, बहुत सारी चीज़ें हैं जो WAN टेक्नोलॉजी में यूज़ होती है, ठीक है। अभी तक जो हमने, जैसे कि आपने पहले हमने अभी तक नहीं देखा था, अब हम चलने वाले हैं WAN के ऊपर, ठीक है। तो WAN में क्या है कि बेसिकली जो physical एंड लॉजिकल कनेक्टिविटी होती हैं और physical एंड लॉजिकल कॉन्फ़िगरेशंस होती है, ठीक है, जिसमें आपका आता है point to point, point to point. Point to point में क्या है, एक राउटर दूसरे राउटर से है कनेक्टेड, और इससे क्या होता है कि आपका ये Point-to-Point कनेक्शन है। आप सपोज करो कि यहाँ पे आपके दो LAN सेगमेंट्स हैं, तो ये आपस में इजीली कम्युनिकेट करेंगे, ठीक है। ये होते हैं एक तरीके के Point-to-Point. इसके लिए ज़रूरी नहीं है, इसके बीच में अब Point-to-Point topology अगर आप देखोगे थोड़ा डिटेल में तो आपको कुछ इस तरीके से मिलेगा। ये एक इंटरनेट है, एक है, तो यहाँ पे एक M P L S technology use मिलेगी आपको कभी-कभी। एक राउटर आपका यहाँ पे कॉन्फ़िगर्ड होगा, यहाँ पे होगा आपका, ये एक पब्लिक प्राइवेट WAN हो जाएगा, प्राइवेट वायर्ड एरिया network एक तरीके से, ठीक है। तो इसमें ये भी हो सकता है। दूसरा, आप यहाँ पे राउटिंग प्रोटोकॉल यूज़ कर सकते हो, ठीक है। बेसिकली ये हमारा पार्ट नहीं होता है, ये होता है आईएसपी और आ, सर्विस प्रोवाइडर जो बोलते हैं ना, service provider, internet service provider, तो ये वाला पार्ट उनका है। बाकी जो ये वाला पार्ट जो होता है हमारे जो है network में, तो ये Point-to-Point कनेक्टेड है, बीच में आपको पता नहीं चलेगा कि ये वर्चुअली आपस में कनेक्टेड है। डायरेक्टली आप अपने LAN रिसोर्स को यूज़ कर पाओगे जस्ट राउटिंग के थ्रू या फिर नेटिंग के थ्रू, ठीक है। ये आपस में ऐसे कनेक्टेड होंगे, एक टनल समझ लो, ठीक है, इस तरीके से कनेक्टेड होंगे, <clears throat> ठीक है, ये होता है। इसके बाद आता है hub and spoke. Hub and spoke में क्या होता है कि आपका एक है हब लोकेशन, और हब क्या राउटर है आपका, वो है इंटरनेट से कनेक्टेड, और वहीं से आपका क्या है ना, multiple site A, site B, site C, site A, site B, site C. तो ये क्या करेगा, ये हब, हब से हब का जो LAN है या फिर हब अपना डेटा सेंटर है और यहाँ पे अपने पास ब्रांच ऑफिसेज हैं, तो इस तरीके की topology भी हमारी आ, आती है WAN topology में, क्योंकि एक वाइड एरिया के ऊपर हमने कॉन्फ़िगर कर रखा है, सभी के पास एक पब्लिक आईपी है, सभी के पास एक एक राउटर है। यहाँ पे हमने हब एंड स्पोक टेक्नोलॉजी के थ्रू जैसे कि हमने वीपीएन कॉन्फ़िगरेशन कर रखा है, जैसे हम डीएम वीपीएन हो गया, जीआरई हो गया, generic, generic routing encapsulation, multi point M, M G R E, multi point generic routing encapsulation, इस टाइप की topology भी हम यूज़ करते हैं, जिससे कि हमारा hub and spoke topology complete होता है, ठीक है। जिसमें कि हमारे ये जो है ये हब कहलाता है, जो हमारा एज अ डेटा सेंटर होगा, और स्पोक्स ये होते हैं। इसमें क्या होता है कि ये हमेशा इससे कम्युनिकेट करेंगे, ठीक है, ये कभी कम्युनिकेट नहीं करेगा, इसमें ऐसा होता है। फुल्ली मेस आपने देख लिया था, पहले भी मैंने दिखाया, फुल्ली मेस जो आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड है, टू थ्री फोर फाइव ऐसे कनेक्टेड होंगे, वन टू थ्री, ये इससे कनेक्ट हो गया, ये इससे कनेक्ट हो गया, ठीक है। ये वाला राउटर वन है, ये सबसे कनेक्टेड है, राउटर टू इससे कनेक्टेड हो गया, ठीक है, राउटर थ्री एक दो तीन से कनेक्टेड है, इससे कनेक्टेड हो गया, राउटर फोर इससे भी है, इससे भी, इससे भी, इससे भी है, ठीक है, और ये राउटर फाइव ये भी आपस में कनेक्टेड है, तो ये फुल मेस कहलाती है, ठीक है, एक तरीके से आपस में कनेक्टेड है। पार्शियल मेस में जैसे hub and spoke topology type में होती है वो है। Ring topology में ये है, जैसे अब ये पांच राउटर्स हैं, ठीक है, ये आपस में ऐसे कनेक्टेड होंगे, ठीक है, बस ऐसे ही कनेक्टेड होंगे, ये एक तरीके का रिंग हो गया, सर्कल बन गया, ठीक है। इन केस अगर ये डाउन यहाँ से डाउन होता है तो ये दूसरे साइड से कम्युनिकेट कर लेगा, या फिर अगर सपोज करो इधर से ट्रैफिक आ रहा था, अगर इसने कम्युनिकेट करना था एक यूज़र्स को यहाँ पे, तो अब यहाँ से कम्युनिकेट कर लेगा। अगर ये वाला ब्रेक हो रखा है और ये वाला एक्टिव है तो यहाँ से कम्युनिकेट कर लेगा। तो इस टाइप की topology होती है हमारी आ, एक तरीके से आ, Ring topology, ठीक है। इसमें आपका हाइब्रिड भी आता है जिसमें बहुत सारी topology का मिक्सअप है। अब ये मेस है और ये रिंग है, इसके अलावा एक बस है, bus topology में हमने सारे devices यहीं पे कनेक्ट कर रखे हैं आपस में। तो इस टाइप की topology आती है। तो मोस्टली जो हम यूज़ करते हैं ना network में, वो हम यूज़ करते हैं या Mesh Topology हमेशा यूज़ करते हैं, ठीक है। आज के डेट में बोली जाती हैं, पढ़ी जाती हैं, चीज़ें समझी जाती हैं, हाँ, तो हम यूज़ करते हैं hub and spoke Hub and spoke, mesh, ठीक है, स्टार। Star Topology क्या होती है? बेसिकली Star Topology भी एक टाइप का ऐसा topology होता है कि स्टार मैं बताता हूँ, ये होते हैं इस तरीके से होते हैं, ठीक है, स्टार हो गया। तो ये आपका सेंट्रलाइज डिवाइस है और यहाँ पे आपके कुछ एक devices होंगे। तो ये इस तरीके की topology जो होती है ना, वो Star Topology कहलाती है, जिसमें क्या होता है कि आपका जो है एक ये सिंगल हब होता है, ठीक है, इससे ये सारे कनेक्टेड है और इसके साथ ही ये आपस में कम्युनिकेट भी कर रहे हैं। यहाँ पे इससे इससे कम्युनिकेट करेगा, यहाँ के थ्रू यहाँ से, यहाँ के थ्रू यहाँ से, लेकिन ये कनेक्शन नहीं थे, ये कुछ इस तरीके से होते हैं, ठीक है। ये हब होगा और इस तरीके से कम्युनिकेट करेगा। इनके बीच में अगर कभी होता है तो वर्चुअल लिंक क्रिएट हो सकती है, वो फाइनली जा करके आपको फुल में ही दिख रहा होगा, ठीक है। अब इसको कनेक्ट कर कम्युनिकेट करना है तो सीधा चला जाएगा, तो इस तरीके की है। तो ये सारे हाइब्रिड में आ जाते हैं। तो स्टार भी एक तरीके का है, थोड़ा थोड़ा सिमिलर है, थोड़ा थोड़ा डिफरेंट है, तो ये सारी चीज़ें हैं और ये आपस में बीच में कम्युनिकेट कर सकते हैं। और ये मैनेजमेंट जो Star Topology है ना, ये भी एक तरीके का आपको मैनेजमेंट ईजी कर देता है। अब है हमारा नेक्स्ट जो है स्टार के बाद आता है small offices and home office, ठीक है। स्मॉल ऑफिस और होम ऑफिस क्या होते हैं? जैसे कि आपने छोटे ऑफिसेज देखे होंगे या होम के अंदर कोई ऑफिसेज हैं, तो वो किस टाइप के होते हैं। अब स्मॉल ऑफिसेज जो हैं वो साइज और डिपेंड करता है होम ऑफिस आपके जो यूज़र्स हैं उसकी साइज़ क्या है। तो आप सपोज़ करो कि आपके पास एक बहुत बड़ा network है जिसमें बहुत सारे यूज़र्स बैठे हैं, तो वो एक तरीके से ब्रांच ऑफिस समझ लो या फिर आपका मेन ऑफिस समझ लो, और कुछ बंदे हैं जैसे कि हमने उसमें टीम्स हैं, अलग-अलग टीम को हमने अलग-अलग लोकेशन पे दे रखा है, तो वो स्मॉल ऑफिस और होम ऑफिस भी कह सकते हैं एक तरीके से। उसके लिए आपका क्या है ना, छोटे-छोटे बिजनेस में भी डाल सकते हैं, बिजनेस को कैटेगराइज कर सकते हैं, जिस तरीके के बिजनेस इन द सेंस कहीं एचआर बैठा हुआ है, कहीं सेल्स का पर्सन है, कहीं और कुछ यूज़र्स बैठे हैं और ऐसे ऐसे टाइप के हैं, ठीक है, कई कई जगह एडमिन एडमिन लेवल के बंदे बैठे हुए हैं, तो इस टाइप से हम उसको सेग्रीगेट कर देते हैं। तो एक बहुत बड़ा network है, उसको अगर सेग्रीगेशन कर देते हैं छोटे-छोटे में, तो ये एस स्मॉल ऑफिस कहलाती हैं, ठीक है। या फिर आप किसी बिल्डिंग को अपने चार पार्ट में बांट दिया है, चार फ्लोर की बिल्डिंग है अलग-अलग, तो स्मॉल ऑफिसेज कहला सकती है। साइज में ये क्या होते हैं कि इसके अंदर स्मॉल साइज ऑफ एम्प्लॉयज़ होते हैं। अगर हमारे पास हंड्रेड यूज़र्स के हैं, कैपेसिटी है, हमने उसको चार ऑफिस में बांट दिए या चार टीम में बांट दिया, तो ट्वेंटी फाइव ईच हो गए।
तो twenty five into four hundred हो जाता है। तो ये स्मॉल ऑफिस में डिवाइड कर देते हैं तो ठीक है, इस तरीके से होंगे। इसका इस, इस इसकी साइजिंग सबसे बड़ा मेन फैक्टर है कि साइज़ के अकॉर्डिंग ही हमारे पास स्मॉल ऑफिस और आ, जो है होम ऑफिस डिसाइड कर सकते हैं कि किस टाइप की ऑफिस होंगे ये, ठीक है। इसके में बहुत छोटा ऑफिस चाहिए, ठीक है, बहुत छोटा ऑफिस चाहिए होता है पच्चीस लोगों के लिए बैठने के लिए। सपोज़ करो कि आपने कुछ पच्चीस टेबल की ज़रूरत है या कुछ और है, इस तरीके के ऑफिसेज होती हैं। इसको इसमें क्या होता है, लोकेशन के अकॉर्डिंग भी होता है कि आपका लोकेशन जो है वो ज़्यादा, मतलब ऐसा नहीं चाहिए कि आपको लोकेशन हाई चाहिए, लोकेशन भी आपके पास ईजिली मेंटेनेबल हो, ठीक है। हर किसी का खुद का भी एक तरीके से आपने वीपीएन दे रखा है तो उसके लिए स्मॉल ऑफिस हो सकती है। जैसे आप अपने घर में सेटअप कर लिया कुछ छोटा सा, तो एक तरीके से वो भी स्मॉल ऑफिसेज हैं, ठीक है। इंडिपेंडेंट भी हो सकते हैं स्मॉल ऑफिसेज, जैसे कुछ बंदों ने अपना खुद का फ्रीलांसिंग का काम किया तो इंडिपेंडेंट भी हो सकते हैं, इंडिपेंडेंट, ठीक है। फ्लेक्सिबल भी आ, फ्लेक्सिबल होते हैं कि जब मर्जी जब अपना काम स्टार्ट किया, जब मर्जी जब बंद कर दिया, इस टाइप के ऑफिसेज होती हैं। चैलेंजेस इसमें ये होती हैं कि ऑफिस जो हैं चैलेंजेस होते हैं कि आ, कुछ फाइनेंस के चैलेंजेस हो सकते हैं, क्योंकि इनके पास मान लो कि सारे रिसोर्सेज नहीं है तो कुछ फाइनेंशियल चैलेंजेस आ सकती हैं इसमें। Networking, इनका Networking में भी थोड़ा सा आ, ये हो सकता है कि Networking के ऊपर आप चलते हैं तो क्योंकि हमारा पार्टी network का है तो network हमेशा उनको क्या होता है कि जब भी इंफॉर्मेशन शेयर करना होता है, क्योंकि ऑफिस छोटी हो गई तो उनको हमेशा या तो ऑनलाइन रहना पड़ेगा, ठीक है, तभी जा कर के आपकी जो है कम्युनिकेशन इस्टेब्लिश हो पाएगी। तो हमेशा क्लाइंट को और बिजनेस को हमेशा ऑनलाइन रखना पड़ता है। ये एक थोड़ा सा ड्रॉबैक भी समझ लो और बेनिफिट भी है कि आप अगर हमेशा ऑनलाइन हो तो, ठीक है। रेगुलर रेगुलेशन ऑफ टैक्सेस, क्योंकि इसमें क्या होता है कि आपको टैक्स का भी रेगुलरेशन रेगुलेशन भी हो जाता है एक तरीके से। ग्रोथ एंड पोटेंशियल है। बहुत सारे जो स्मॉल ऑफिसेज है ना उसमें आ, कुछ लोग क्या करते हैं कि अपना फ्रीलांसिंग का स्टार्ट करके और उसको इजीली ग्रो करते हैं, अपना उसने सेटअप डाल लिया खुद का एक छोटा सा, उसमें अपने एप्लीकेशन सर्वर्स वगैरह डाल रखे हैं और उससे अपने बिजनेस को बिजनेस को चला रहे हैं मल्टीपल लोकेशन से। तो ये सारी चीज़ें होती हैं एक तरीके की, इस तरीके का तो topology होता है वो हमारा कहलाता है स्मॉल एंड बिजनेस ऑफिस। इसमें ज़्यादा Networking इक्विपमेंट की नीड नहीं होती है, ठीक है। इसके बाद जो है हमारा एक लास्ट टॉपिक है वो है on premises and cloud based network topology. On premises भी सेम है, क्योंकि खुद के प्रीमाइसेस में अगर आपको topology क्रिएट करनी है तो वो आप इजीली कर पाओगे। मान लो कि आपका ये बिल्डिंग है और इसमें आपने दो सर्वर डाल रखे हैं, ठीक है, और एक सर्वर, ये दोनों सर्वर एक स्विच से कनेक्टेड है, स्विच एक राउटर से कनेक्टेड है और इसके बीच राउटर है और राउटर जो है आपका राउटर के बीच में एक काम करते हैं, ये पब्लिक राउटर है जो इंटरनेट पे जा रहा है, एक फायरवॉल कनेक्ट कर रखा है। फायरवॉल से आपने क्या कर रखा है कि वीपीएन सर्विसेज इनेबल कर रखा है, या फिर ये दोनों कॉम्बिनेशन ऑफ Routing Switching का ले लो आप, फायरवॉल को ले लेते हैं हम यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पे वीपीएन सर्विसेज है, यहाँ पे VLAN है, यहाँ पे मल्टीपल एप्लीकेशंस हैं। तो इस टाइप के छोटे चाहिए तो इसमें हमें कम रिसोर्स की ज़रूरत होती है, बट हाँ सिक्योरिटी के लिए हमने फायरवॉल यूज़ कर रखा है, जो क्या कर रहा है कि नेट करके हमारा ट्रैफिक बाहर लेकर के जा रहा है। तो इसको हमने वीपीएन के थ्रू एक्सेस कर लिया कहीं से भी रिमोटली, तो रिमोट यूज़र्स हैं वो भी यूज़ कर पा रहे हैं, आपकी सर्विसेज है वो ऑनलाइन है कंटिन्यूसली, और आपकी जो बिजनेस है वो रेगुलराइट हो रही हैं। तो इस तरीके की जो होती हैं ऑन प्रीमाइसेस और ऑन प्रीमाइसेस कहलाती हैं। और क्लाउड बेस्ड जो है वो क्या होता है कि बेसिकली आपने एक क्लाउड है जैसे A W S, Google, G C P, ठीक है, और अज्योर। तो इस पे आपने एक क्या कर रखा है, आपने एक अपना डेटा सेंटर टाइप में सेटअप कर रखा है, जहाँ पे आपको एक डेडिकेटली आपको एक प्राइवेट नेटवर्क और आपको एक आपका खुद का एक नेटवर्क सेगमेंट मिलता है, जिसमें आप सिमिलर वे में अगर आप इसी को एज अ कन्वर्ट कर देते हो क्लाउड में तो आपको कनेक्टिविटी मिल जाती है। सेम आपको वहाँ से एक लिंक मिलता है और यूआरएल मिलता है, जहाँ पे आप डायरेक्टली ब्राउज़र पे हिट करके आप अपने सर्विसेज को, रिसोर्स को यूज़ कर सकते हो, ऑनलाइन एप्लीकेशन लॉन्च कर सकते हो और बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे कि हम भी कर रहे हैं। अभी रिसेंटली हम भी अज्योर के ऊपर टेस्टिंग चल रही है, तो इसीलिए हम लोग बैठे हुए हैं, देखते हैं, क्योंकि हम अज्योर के साथ कनेक्टिविटी का ट्राई कर रहे हैं, ठीक है। कनेक्टिविटी ऑलरेडी एस्टेब्लिश है। तो इस टाइप के ऑफिसेज, जैसे हमारा अभी ऑफिसेज है वो स्मॉल बिजनेस और या फिर आप ऐसा समझ लो small business and home office है, ठीक है। स्मॉल ऑफिस और होम ऑफिस में कंसीडर भी कर सकते हो हमारे जो नेटवर्किंग NetworkingScholar को। और दूसरा आप ये भी कर सकते हो कि हमारा जो है ये ऑन प्रीमाइसेस क्लाउड है, एक तरीके से ऑन प्रीमाइसेस और क्लाउड बेस्ड है, तो ये हमारा दोनों में कंसीडर हो जाती है, हमारी topology ऑलमोस्ट सेम है, ठीक है। तो ये था हमारा। इसके साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि अभी हम चलते हैं नेक्स्ट फेज में। तो अब आपको जाना है और हमें हमारे वेबसाइट के ऊपर रजिस्टर करना है। हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर जाइए आप, वहाँ पे वीडियोस आपको मिल ही रही हैं। अभी तक हमने आप आपने हमारा कोई लास्ट वीडियो नहीं देखा है लास्ट वाला, तो आपको इजीली हमारे प्लेलिस्ट पे जा कर के मिल जाएंगी सारी वीडियो, यहाँ पे ऑलरेडी अवेलेबल है। सब्सक्राइब करें सो that कि हमें पता चलता रहे कि क्या चल रही है, आप लोग कितना है कमेंट करोगे सो that हमें पता चलेगा कि हाँ किस टाइप की हमें हमने मिस्टेक करी है, या फिर और आपको क्या जानना है, या फिर कुछ रह गया है, कुछ मिस पॉइंट मिसिंग है। तो चलते हम इस के लिए, और हम कोशिश कर रहे हैं कि हर शाम को आठ बजे हम एक वीडियो पब्लिश करें। जैसे कि आज भी आज होगा role and function of end point and servers क्या होते हैं, जो आज के डेट में, जैसे ही आज है हमारा date twenty twenty fifth of August, तो आज ये रिलीज़ होने वाला है, ठीक है।
आठ बजे। तो इसी टाइप से आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी। आप नोटिफाई मी पे क्लिक करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। साथ ही हमारे एक और चैनल है जहाँ पे आपको और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलेंगी, वो है IndianCiscoGroup, आप उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। वहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट टेक्नोलॉजीज़ की वीडियोस मिलेंगी जो ओपन सोर्स हैं और भी सारी चीज़ें हैं, वहाँ पे आपको मिलेगा। फायरवॉल्स हैं कुछ, उसमें आपको कुछ ओपन सोर्स की चीज़ें आएंगी, कभी बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे आपको मिलने वाली, ठीक है। वेबसाइट पे जब अगर आपको वेबसाइट की लिंक नहीं मिल रही तो आप जस्ट यहाँ पे हिट हिट करेंगे, आप डायरेक्टली हमारे वेबसाइट पे पहुँच जाएंगे, आपको जस्ट इनरोल करना है। तो चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you for watching this video. Like share and subscribe करना ही करना है, यह रिक्वेस्ट भी है और आप लोग किसे हमें ये हेल्प भी मिल जाएगी। Thank you.